ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूं।
डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 28 फरवरी 2022 से 6 मार्च 2022 तक के Saptahik Rashifal के बारे में। ये Saptahik Rashifal लग्न पर आधारित होता है। लग्न से प्रमुखतः चंद्रमा की क्या गति रहती है पूरे हफ्ते और बाकी ग्रहों का क्या प्रभाव रहता है चंद्रमा पर और क्या योग बनते हैं, उस पर आधारित यह एक सामान्य सा ज्योतिषीय विश्लेषण होता है। आपको यह राशिफल अपने लग्न से देखना चाहिए, लेकिन यदि आपको अपना लग्न नहीं पता तो आप राशि से भी देख सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं Saptahik Rashifal का मेष के साथ। मेष लग्न के लिए हफ्ते की शुरुआत में यानी कि सोमवार को चंद्रमा कैप्रिकॉन यानी कि मकर में रहेंगे और 1 मार्च के शाम के करीब 4 बजे तक यहीं पे रहेंगे, यानी कि आपके लग्न से 10वें घर में। चंद्रमा का 10वें घर में आना अच्छा होता है और क्योंकि आपके लिए केंद्र के स्वामी हैं यानी कि चौथे घर के, तो एक राजयोग भी बन रहा है। और क्योंकि बहुत सारे ग्रहों के साथ होंगे चंद्रमा हफ्ते की शुरुआत में ही और ये सब आपके 10वें घर में होगा, तो करियर को लेकर बहुत इवेंटफुल समय रहने वाला है हफ्ते की शुरुआती समय। अच्छा भी हो सकता है और थोड़ा बहुत बुरा भी हो सकता है। ग्रोथ मिल सकती है, पैसा आ सकता है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे मंगल भी होंगे, शनि भी होंगे, तो थोड़ा गुस्सा भी रहेगा, थोड़े ईगो क्लैशेस भी रहेंगे। ओवरऑल करियर के हिसाब से बहुत इवेंटफुल समय रहेगा, लेकिन अपने गुस्से को आपको कंट्रोल करके रखना है। यहाँ पे खुद लग्न के स्वामी भी होंगे, तो ये एक और राजयोग बन रहा है। बहुत सारे राजयोग बन रहे हैं इस समय और चंद्रमा के साथ बैठ के सारे राजयोग फलीभूत हो सकते हैं, लेकिन आपको अपने गुस्से पर कंट्रोल रखना है। अच्छा समय है। नवांशा कुंडली बता रही है कि अपने इमोशंस पर अगर कंट्रोल नहीं कर पाए तो ये समय बहुत तकलीफदेह हो सकता है। दशांशा के हिसाब से कम्युनिकेशन से जुड़ा, IT से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो ये समय लाभकारी है। लव लाइफ के लिए हफ्ते का शुरुआती समय अच्छा नहीं है। कुछ प्रॉब्लम हो सकती है यदि ऑलरेडी आपके बीच में समस्या ज़्यादा थी तो ये समय काफ़ी विचलित करने वाला रहेगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से जितना कम बोलेंगे उतना अच्छा रहेगा। ज़्यादा लॉजिकल मत होइएगा, ज़्यादा अपने लाइफ पार्टनर की कमियां मत निकालिएगा, वरना आपके वैवाहिक जीवन में बहुत प्रॉब्लम्स आएंगी। सेहत के हिसाब से किडनी संबंधित रोग, हार्मोनल डिसऑर्डर्स और जोड़ों से संबंधित रोग तंग कर सकते हैं।
स्टूडेंट्स के लिए बहुत पॉजिटिव समय तो नहीं होगा, काफ़ी सारे विचार मन में आएंगे और अपने विचारों पर कंट्रोल करना थोड़ा आपके लिए मुश्किल होगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आठवां स्थान बहुत स्ट्रांग है। अब क्योंकि एक ही घर में चंद्रमा के साथ बहुत सारे ग्रहों का जमावड़ा है और आठवां घर स्ट्रांग हो गया है, तो एक ही चीज़ कहूँगा कि हफ्ते की शुरुआत में कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा, क्योंकि निर्णय लेने की क्षमता आपकी थोड़ी सी कम रहेगी। एक मार्च शाम के करीब चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके कुंभ में आ जाएंगे आपके लग्न से ग्यारहवें घर में, और तीन मार्च के करीब रात के आठ बजे तक यहीं पे रहेंगे। लाभ स्थान है, यहाँ पे चंद्रमा का आना बहुत अच्छा होता है। यहाँ पर भाग्य स्थान के स्वामी बृहस्पति के साथ हैं और एक और त्रिकोण के स्वामी सूर्य देवता के साथ हैं, तो ये आपके लिए बहुत अच्छा है। अमावस्या योग बन रहा है। किसी किसी जगह पर मैंने कहा है कि पहले बता चुका हूँ कि बुरे योग बुरे ग्रह भी अच्छा प्रभाव दे देते हैं, उसमें से एक है ग्यारहवां घर। यहाँ पे अमावस्या का योग बनना भी कोई बुरा आपके लिए नहीं होगा। कहीं से पैसा आ सकता है, रुका हुआ पैसा आ सकता है और पैसे कमाने की लालसा बहुत होगी और ये लालसा लालच में बदलते देर नहीं लगेगी, तो आपको लालच की तरफ नहीं जाना। पैसा ज़रूर आएगा लेकिन लालच से बचिएगा। अपने खर्चों पर भी आपको थोड़ा सा कंट्रोल रखना है हफ्ते के मध्य भाग में। नवामसा कुंडली बता रही है कि अपनी पब्लिक इमेज, अपने सोशल लाइफ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। और दशांशा के हिसाब से यदि आप साइंस टेक्नोलॉजी से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो आपके लिए समय बहुत अच्छा रहने वाला है। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा साहसी बनना पड़ेगा। जो बात अपने पार्टनर से बहुत समय से नहीं कह पा रहे हैं, हफ्ते के बीच का समय उस बात को अपने पार्टनर से करने के लिए बहुत उपयुक्त है। थोड़ा साहस जुटाइए और वो बात उनसे कह दीजिए। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यहाँ पे समय अच्छा दिख रहा है। कुछ नयापन लाने की कोशिश करेंगे यदि अपने वैवाहिक जीवन में तो और अच्छा रहेगा। सेहत की बात कर लेते हैं। सेहत के हिसाब से सर से संबंधित रोग तंग करेंगे और लोअर बॉडी में थोड़ा सा दर्द रह सकता है। लिवर संबंधित रोग भी थोड़ा बहुत तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए समय अभी भी थोड़ा सा विचलित करने वाला दिख रहा है। कई चीज़ें होंगी जो आपके कंट्रोल से बिल्कुल बाहर हो गई होंगी, जिसके कारण आप थोड़े से परेशान रहेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आठवां स्थान फिर से बहुत स्ट्रांग है, लेकिन इस समय क्योंकि चंद्रमा लाभ स्थान में आ गए हैं तो हो सकता है आपको अचानक से कहीं से लाभ प्राप्त हो जाए।
तीन मार्च रात के करीबन आठ बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और मीन यानी कि पाइसिस में आ जाएंगे आपके लग्न से बारहवें घर में, और सप्ताह अंत तक यहीं पर रहेंगे। बारहवें घर में चंद्रमा थोड़े विचलित रहते हैं। यहाँ पर शनिदेव की दृष्टि भी रहेगी जो कि विषयोग बनाएगी, तो मानसिक तौर पर और शारीरिक तौर पर भी थोड़ा कष्टदायक ये समय हो सकता है आपके लिए। ज़्यादा नेगेटिव थिंकिंग से दूर रहिएगा, वरना उसी में लिप्त हो जाएंगे और बहुत प्रॉब्लम आप फेस कर सकते हैं। नवामसा के हिसाब से एक चीज़ तो पक्की है, आप अपनी लाइफ को बहुत अच्छी तरह से मैनेज करने की कोशिश करेंगे। आने वाले समय के लिए अपनी लाइफ को टाइम टेबल में बांधने का आप प्रयास करेंगे और उसमें बहुत हद तक सफल भी हो जाएंगे। दशांशा के हिसाब से कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं तो ये समय बहुत अच्छा दिख रहा है। लव लाइफ की बात करें, अच्छा समय है। जो भी नेगेटिविटी हफ्ते की शुरुआत में आई होगी वो बहुत हद तक दूर हो जाएगी और एक अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। वैवाहिक जीवन के हिसाब से उन लोगों के लिए अच्छा समय है जिनके वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम्स आ रही थी। आपको कहीं ना कहीं से कोई गाइडेंस मिल सकती है जिससे आप दोनों के बीच में जो भी इश्यूज हैं वो सॉल्व हो जाएंगे। सेहत की बात करें तो स्लीप डिसऑर्डर्स और पैरों से संबंधित रोग, साथ ही में हाई बीपी की प्रॉब्लम भी थोड़ा तंग कर सकती है। स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा सा सुधार होगा चीज़ों में, पॉजिटिविटी की तरफ आपका जीवन जाता हुआ दिख रहा है सप्ताह के अंत में। सर्वाष्टक के हिसाब से अभी भी आठवां स्थान ही बहुत स्ट्रांग बना हुआ है, तो हफ्ते के अंत में थोड़े अपने खर्चे कंट्रोल कीजिएगा और ज़्यादा कहीं इन्वेस्ट करने के बारे में बिल्कुल मत सोचिएगा सप्ताह के अंत में। आपके लिए उपाय यह है कि सोमवार को आपने भैरव चालीसा और काली चालीसा का एक एक बार पाठ करना है। चलते हैं टॉरस यानी कि वृषभ की तरफ। हफ्ते की शुरुआत में चंद्रमा आपके नवे घर में यानी कि भाग्य स्थान में रहेंगे, कैप्रिकॉन में, और एक मार्च की करीबन शाम के चार बजे तक यहीं पे रहेंगे, 28 फरवरी से आपके लग्न से नवे स्थान में। भाग्य स्थान में चंद्रमा का आना अच्छा होता है। यहाँ पर खुद लग्न के स्वामी शुक्र हैं तो ये और अच्छा होगा, लेकिन बहुत सारे ग्रहों का जमावड़ा रहेगा और चंद्रमा यहाँ पे कुछ समय के लिए रहेंगे, तो अपने बड़ों से ज़्यादा वाद विवाद मत कीजिएगा, वो भले ही पर्सनल लाइफ हो या प्रोफेशनल लाइफ हो। लेकिन भाग्य का आपको भरपूर साथ मिलेगा क्योंकि बहुत अच्छे ग्रह भी यहाँ पे चंद्रमा के साथ रहेंगे, लग्न के स्वामी रहेंगे, शनिदेव रहेंगे जो आपके लिए बहुत शुभ ग्रह हैं, और मंगल भी यहाँ पे होंगे तो बिजनेस के लिए अच्छा है, आपकी पब्लिक इमेज के लिए अच्छा है। तो ओवरऑल ये अच्छा समय रहेगा, लेकिन अपने से बड़ों से एक जब बातचीत करेंगे करेंगे तो उसमें एक सौम्यता रखिएगा और एक ओबीडियंस का भाव भी उसमें रखिएगा कि उनसे जब बात करेंगे तो बहुत इज्जत के साथ आपको बात करनी है। नवांशा कुंडली यह बता रही है कि यदि देश से बाहर जाने के बारे में विचार कर रहे हैं तो इस समय में आपको कुछ प्रैक्टिकल उसका रास्ता मिल सकता है। अभी तक समझ नहीं आ रहा था कि बाहर कैसे जाएं, क्या तरीका अपनाएं, लेकिन इस समय हफ्ते की शुरुआत में कुछ ना कुछ आपको उस संदर्भ में पॉजिटिव मिल सकता है। दशांशा के हिसाब से किसी इंडस्ट्री में काम करते हैं, इंडस्ट्रियल जॉब करते हैं या मैन्युफैक्चरिंग का आपका काम है तो हफ्ते की शुरुआत का समय आपके लिए अच्छा है। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा सा हंसी मजाक इंक्लूड करने की कोशिश कीजिएगा अपने लव लाइफ में, उससे ये समय आपका बहुत अच्छी तरह से बीत जाएगा। वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा दिख रहा है, कुछ ना कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आएगी जो आप दोनों को ही उत्साहित कर देगी। आप दोनों को ही, जो आप दोनों की ही जो खुशी है उसका लेवल बहुत बढ़ा देगी। तो वैवाहिक जीवन के लिए बहुत अच्छा समय दिख रहा है। सेहत के हिसाब से कोई इन्फेक्शन तंग कर सकता है और पेट संबंधित रोग भी आपको तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, लेकिन अपने इमोशंस पर आपको थोड़ा कंट्रोल रखना पड़ेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से सातवां स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए ये समय बहुत अच्छा साबित हो सकता है। एक मार्च शाम के करीब चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और कुंभ में आ जाएंगे आपके लग्न से दसवें घर में, और तीन मार्च रात के करीब आठ बजे तक यहीं पे रहेंगे दसवें भाव में। चंद्रमा का दसवें भाव में आना अच्छा होता है, करियर के लिए, बिजनेस के लिए अच्छा समय है। उससे अच्छी बात है यहाँ पे गजकेसरी योग बनाएंगे, बहुत शुभ है आपके लिए। और अमावस्या योग भी बन रहा है, दसवें स्थान में अमावस्या योग का बनना कोई बुरा नहीं होता। यहाँ पे सूर्य देवता होंगे जो दिग्बली होते हैं दसवें घर में, तो आपके लिए ये अच्छा समय रहेगा। लेकिन ज़्यादा किसी पे भरोसा मत कीजिएगा कार्यक्षेत्र में। आपको कोई बात बताई गई है और आपको कॉन्फिडेंस में लेकर यदि वो बात बताई गई है तो उसको किसी के साथ भी शेयर मत कीजिएगा। नवामसा के हिसाब से थोड़ा धार्मिक फील करेंगे आप और स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाने का आपका दिल करेगा। कोई धार्मिक अनुष्ठान कराने के बारे में भी सोच सकते हैं। दशांशा के हिसाब से फाइनेंस से जुड़ा, बैंकिंग से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो आपके लिए समय अच्छा है। लव लाइफ के हिसाब से अपने पार्टनर की नीड्स को, उनकी ज़रूरतों को समझने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि अभी आप उनको ढंग से समझ नहीं पा रहे। इस चीज़ पे थोड़ा आपको काम करना पड़ेगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से थोड़ा कमिटमेंट की कमी दिख रही है आप दोनों के ही बीच में, और आपकी तरफ से जो कमिटमेंट है थोड़ा कम हो गया है। इस पे थोड़ा काम कीजिए, वरना आने वाले समय में आपके वैवाहिक जीवन में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। सेहत के हिसाब से पैरों से संबंधित रोग और स्लीप डिसऑर्डर्स आपको काफ़ी तंग करेंगे। यदि आपको इंसोम्निया है तो ये समय थोड़ा सा आपके लिए मुश्किल होने वाला है। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, स्पेशली जो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए समय काफ़ी लाभप्रद हो सकता है। सर्वाष्टक के हिसाब से सातवां स्थान फिर से बहुत स्ट्रांग है। आप यदि बिजनेस करते हैं और बिजनेस में नई पार्टनरशिप के बारे में सोच रहे थे तो आपके लिए ये समय उस पार्टनरशिप को स्टार्ट करने के लिए बहुत अच्छा है। तीन मार्च रात के करीब आठ बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके पाइसेस यानी कि मीन में आ जाएंगे आपके लग्न से ग्यारहवें स्थान में, और सप्ताह अंत तक यहीं पर रहेंगे। लाभ स्थान में आना चंद्रमा का अच्छा होता है, कहीं ना कहीं से लाभ आपको जरूर प्राप्त होगा। यहाँ पर शनिदेव की दृष्टि बनी रहेगी जो कि आपके लिए बहुत शुभ ग्रह हैं, आपके योग कारक ग्रह हैं, तो भाग्य का साथ मिलेगा और करियर के लिए भी अच्छा समय रहेगा क्योंकि शनिदेव दसवें घर के स्वामी हैं, लेकिन उनकी दृष्टि विषयोग भी बनाती है। तो अपने भाई बहनों से या अपने दोस्तों से थोड़ा इस समय आपका वाद विवाद हो सकता है, स्पेशली यदि उनके साथ आप बिजनेस करते हैं तो। कोई भी फाइनेंशियल डीलिंग है अपने दोस्तों के साथ, भाई बहन के साथ, कजन्स के साथ, तो इस समय थोड़ा आप दोनों, आप सबके बीच में वाद विवाद हो सकता है। नवामसा के हिसाब से काफ़ी करियर ओरिएंटेड रहेंगे, अपने करियर के बारे में बहुत सोच विचार करेंगे सप्ताह के अंत में। और दशांशा के हिसाब से आप टीचिंग से जुड़ा या गवर्नमेंट संबंधित कुछ भी काम करते हैं तो ये समय लाभकारी है। लव लाइफ की बात करें तो यदि कुछ मनमुटाव हो गया था पिछले कुछ दिनों में तो बदला लेने की भावना मत रखिएगा, वरना ये चीज़ आपको बहुत प्रॉब्लम देगी। और वैवाहिक जीवन के हिसाब से बहुत अच्छा समय नहीं है, शायद बातचीत ढंग से नहीं हो पा रही आप दोनों के बीच में, जिसके कारण मिसकम्युनिकेशन बढ़ते ही जा रही है। इसको थोड़ा सा ठीक कर लीजिएगा। स्टूडेंट्स के सेहत के हिसाब से लिवर संबंधित रोग तंग करेंगे और चेस्ट संबंधित रोग तंग करेंगे। और स्टूडेंट्स के लिए ये समय बहुत अच्छा है, स्पेशली जो मैनेजमेंट संबंधित पढ़ाई कर रहे हैं या फिर फाइनेंस संबंधित पढ़ाई कर रहे हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से सातवां स्थान फिर से बहुत स्ट्रांग है। कोई यात्रा पे आपको जाना पड़ सकता है, किसी ऑफिशियल यात्रा पे, जो आपके लिए बहुत शुभ साबित हो सकती है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सोमवार को पार्वती चालीसा और शनि चालीसा का जेमिनाई यानी कि मिथुन की तरफ 28 फरवरी को चंद्रमा आपके अष्टम भाव में रहेंगे यानी कि कैप्रिकॉन में, और 1 मार्च के शाम के करीब 4 बजे तक यहीं पे रहेंगे, लग्न से आठवें घर में।
अब चलते हैं एक एक बार पाठ करें।
आठवें घर में वैसे चंद्रमा विचलित रहते हैं, लेकिन यहाँ पे खुद लग्न के स्वामी होंगे, यहाँ पर शनिदेव होंगे जो विपरीत राजयोग बना रहे हैं, मंगल होंगे जो विपरीत राजयोग बना रहे हैं। तो वैसे देखने को लगेगा कि चंद्रमा थोड़े पीड़ित हैं, लेकिन क्योंकि इतने सारे ग्रह बहुत स्ट्रांग हैं विपरीत राजयोग बना रहे हैं। तो ये हफ्ता आपके लिए या हफ्ते की शुरुआत आपके लिए बहुत लाभकारी हो सकती है। कई आपके रुके हुए काम बन सकते हैं और लाइफ अचानक से किसी पॉजिटिव डायरेक्शन में बढ़ सकती है। विपरीत राजयोग बहुत महत्वपूर्ण होता है। कभी-कभी ऐसी परिस्थितियों में आपको कुछ अच्छा दे जाता है कि आप वहाँ से कुछ अच्छा एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहे थे। तो आपके लिए हफ्ते की शुरुआत अच्छी दिख रही है। कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा हफ्ते की शुरुआत में, वरना थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। नवामसा के हिसाब से अपने इनकम के सोर्सेस को बढ़ाने पर आपका ध्यान जाएगा और सोच विचार करेंगे कि कैसे इनकम और बढ़ाई जाए। दशांशा के हिसाब से कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं, लॉ से संबंधित कुछ काम करते हैं, तो हफ्ते की शुरुआत अच्छी दिख रही है। लव लाइफ की बात करें तो नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए अच्छा समय है और जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनके लिए भी अच्छा समय है। इमोशनल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी। वैवाहिक जीवन के लिए भी समय अच्छा दिख रहा है, लेकिन सच बोलिएगा, कुछ भी इस समय यदि आपने झूठ बोला अपने वैवाहिक जीवन में तो बहुत ज़्यादा संभावना है कि भले ही अभी पता ना चले उसके बारे में, आने वाले समय में वो राज खुल सकता है और बहुत जल्द ही उसके बारे में आपके लाइफ पार्टनर को पता चल सकता है। सेहत के हिसाब से रक्त संबंधित विकार और हृदय संबंधित विकार तंग करेंगे। यदि आपको हृदय संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, स्पेशली जो मैनेजमेंट से संबंधित पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए हफ्ते का शुरुआती समय अच्छा है। सर्वाष्टक के हिसाब से छठा स्थान अत्यंत बली है, अपने दुश्मनों पर आप काफ़ी हावी रहेंगे। एक मार्च शाम के करीब चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके कुंभ में आ जाएंगे और तीन मार्च रात के करीबन आठ बजे तक यहीं पर रहेंगे आपके लग्न से नाइन्थ हाउस में। नवे घर में चंद्रमा कंफर्टेबल होते हैं, भाग्य स्थान है तो भाग्य का साथ मिलेगा। अच्छी चीज़ है कि यहाँ पे बृहस्पति भी होंगे, ये अच्छा है, लेकिन अमावस्या योग बन रहा है। अमावस्या योग नवे घर में अच्छा नहीं होता। जितना भाग्य आपका साथ दे सकता था उसमें थोड़ी गिरावट आएगी और आपके पिताजी के साथ आपके संबंध बिगड़ सकते हैं, थोड़े वाद विवाद हो सकते हैं और ऑफिस में भी आपके अपने बॉसेस से, अपने मैनेजमेंट से थोड़े वाद विवाद हो सकते हैं। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि अपनी सेविंग्स को लेकर, अपने पैसों को लेकर कितना पैसा संचित है आपके पास, उसको लेकर थोड़े से परेशान रहेंगे। दशांशा के हिसाब से यदि आप हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री से जुड़ा या फिर हेल्थ केयर इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो ये समय अच्छा रहेगा।
रिलेशनशिप के हिसाब से समय अच्छा है, आकर्षण बना रहेगा आप दोनों के बीच में, एक दूसरे के प्रति अट्रैक्टिव अट्रैक्टेड फील करेंगे। और वैवाहिक जीवन के हिसाब से समय अच्छा है, स्पेशली उन लोगों के लिए जिनके वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम्स आ रही हैं। किसी से भी आप हेल्प मांगेंगे तो आपको बहुत अच्छी गाइडेंस मिल सकती है, जिससे आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। प्रोफेशनल हेल्प के बारे में भी आप सोच सकते हैं। सेहत के हिसाब से लोअर बैक में दर्द रहेगी, लोअर बॉडी में पेन रहेगा और आंखों से संबंधित भी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम तंग कर सकती है। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, जो गवर्नमेंट संबंधित एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, बैंकिंग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए समय अच्छा रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से छठा स्थान फिर से अत्यंत बली है। व्यर्थ की चिंताओं में मत खोइएगा, वरना थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तीन मार्च रात के करीब साढ़े आठ बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और पाइसेस यानी कि मीन में आ जाएंगे आपके लग्न से दसवें घर में, और सप्ताह अंत तक यहीं पर रहेंगे। दसवें घर में चंद्रमा का आना अच्छा होता है, क्योंकि चंद्रमा आपके धनभाव के स्वामी हैं। साफ बता रहा है कार्य क्षेत्र से पैसा आएगा क्योंकि दसवें घर में बैठे हैं। नई जॉब ढूंढ रहे थे तो ये समय बहुत अच्छा है, आपको कोई बहुत अच्छा जॉब ऑफर आ सकता है और अचानक से वो परिस्थिति बन सकती है। नवामसा के हिसाब से ज़्यादा लोगों से आप कनेक्ट नहीं कर पाएंगे और ज़्यादा आपका लोगों से बात करने का दिल करेगा भी नहीं। आपकी वाणी में भी इस तरह की फीलिंग आएगी जब आप बोलेंगे कि आप ज़्यादा किसी से बात करना चाहते नहीं हैं। दशांशा के हिसाब से रिसर्च से जुड़ा या फिर मार्केटिंग से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो लाभकारी समय है। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा अपने पार्टनर को इम्पोर्टेंस दीजिएगा, उनको स्पेशल फील कराइएगा तो आपके लिए ये समय अच्छा जाएगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से उन दंपतियों के लिए अच्छा समय है जो शिशु के लिए ट्राई कर रहे थे, कुछ ना कुछ पॉजिटिव डायरेक्शन आपको मिल सकती है। सेहत के हिसाब से लोअर बैक में बहुत दर्द रहेगा और स्किन डिसऑर्डर्स थोड़ा बहुत तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, लेकिन एग्रेशन पर कंट्रोल रखना है। सर्वाष्टक के हिसाब से छठा स्थान एक बार फिर से बहुत स्ट्रांग है। अपनी फिजिकल सेहत का, शारीरिक सेहत का आपको ध्यान देना है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा और कृष्ण चालीसा का एक एक बार पाठ करना है सोमवार को। चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क की तरफ। 28 फरवरी को चंद्रमा मकर में रहेंगे और 1 मार्च के शाम करीबन 4 बजे तक मकर में ही रहेंगे, कैप्रिकॉन में, आपके लग्न से सातवें घर में। अब सातवें घर में चंद्रमा न्यूट्रल होते हैं, लेकिन जैसे मैं पहले बता चुका हूं क्योंकि आपके लग्न के स्वामी हैं, जब भी सातवें घर में आएंगे लग्न को देखेंगे तो ये आपके लिए अच्छा है। और क्योंकि सातवां घर एक केंद्र है, बहुत बलशाली केंद्र नहीं है, लेकिन फिर भी एक केंद्र भाव है। यहाँ पर केंद्र के स्वामी का या लग्न के स्वामी का आना राजयोग होता है। लेकिन क्योंकि चंद्रमा आपके लग्न के स्वामी हैं और हफ्ते की शुरुआत में ही बहुत सारे ग्रहों से घिरे रहेंगे, तो थोड़ा सा आपको अपने मानसिक सेहत का ध्यान देना है, क्योंकि आपके लग्न के स्वामी हैं चंद्रमा। चंद्रमा मानसिक सेहत के बहुत बड़े कारक होते हैं और क्योंकि इतने सारे ग्रहों के साथ घिरे रहेंगे तो अपनी मानसिक सेहत का बहुत ध्यान देना है। ज़्यादा विचलित होना नहीं है, ज़्यादा किसी से इन्फ्लुएंस नहीं होना, ज़्यादा किसी की बातों में नहीं आना है। वैसे बहुत सारे अच्छे योग भी बने हुए हैं, स्पेशली आपके करियर और बिजनेस के लिए ये समय इवेंटफुल हो सकता है, मतलब कि कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण आपके साथ हो सकता है, स्पेशली करियर और बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से। नवामसा कुंडली बता रही है कम्युनिकेशन गैप या फिर मिसकम्युनिकेशन बहुत होंगे आपके, तो अपनी बातों में स्पष्टता रखेंगे तो अच्छा रहेगा। दशांशा के हिसाब से बिजनेस करते हैं तो गवर्नमेंट से कोई प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन यदि बाहर से संबंधित आपकी कोई जॉब है या काम भी आपका, बिजनेस भी आपका कोई बाहर से संबंधित है, तो ये समय लाभकारी हो सकता है। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा पैशन, थोड़ा कंपैशन, थोड़ा रोमांस ऐड करने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि उस चीज़ की अभी कमी दिख रही है। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो अपने लाइफ पार्टनर को एक्सेप्ट करना शुरू कर दीजिए उनकी खामियों के साथ, उनकी छोटी-छोटी बातों में नुक्स मत निकालिएगा, छोटी-छोटी बात को बातों पर टोकिएगा मत, वरना प्रॉब्लम हो जाएगी। सेहत के हिसाब से लिवर संबंधित रोग और हड्डियों से संबंधित रोग तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है, बहुत अच्छा समय है ये। लाभ होगा आपको, आपका भाग्य साथ देगा। इस समय का आपको भरपूर फायदा उठाना है। सर्वाष्टक बता रहा है कि पांचवा स्थान अत्यंत बलशाली है, बहुत ज़्यादा पॉइंट्स मिले हुए हैं, तो भाग्य का साथ मिलेगा और साथ ही में आपका कोई रुका हुआ काम अचानक से बन सकता है। 1 मार्च शाम के करीब 4 बजे के आसपास चंद्रमा राशि परिवर्तन करके कुंभ में आ जाएंगे आपके लग्न से 8वें घर में, और 3 मार्च की रात के करीब 8 बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से 8वें घर में। चंद्रमा 8वें घर में परेशान होते हैं, अनकंफर्टेबल होते हैं। साथ ही में यहाँ पर सूर्य देवता भी होंगे, तो ये अमावस्या का समय होगा, अमावस्या योग बन रहा है। आठवें घर में ये थोड़ा परेशान करने वाली बात है, लेकिन अच्छी चीज़ ये है कि बृहस्पति यहाँ बैठकर विपरीत राजयोग बना रहे हैं, तो जितनी नकारात्मकता आ सकती थी उसमें बहुत कमी आएगी, तो ज़्यादा घबराने की भी बात नहीं है। नवामसा के हिसाब से अपने घर पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। घर में यदि किसी सदस्य को कुछ प्रॉब्लम है तो थोड़ा उनको टाइम देने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। शायद उनको आपके समय की ज़रूरत है, भले ही वो बोल ना रहे हो, लेकिन एक परिवार का सदस्य होने के नाते आपको थोड़ा उनके साथ समय व्यतीत करना चाहिए। दशांशा के हिसाब से ईगो क्लैशेस हो सकती हैं कार्य क्षेत्र में, अपने सीनियर से, अपने मैनेजमेंट से। कम्युनिकेशन से जुड़ा, कंप्यूटर से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो समय अच्छा रहेगा। लव लाइफ के हिसाब से थोड़े लॉयल रहिएगा, क्योंकि आपकी लॉयल्टी का, आपके कमिटमेंट का टेस्ट हो सकता है हफ्ते की शुरुआत में ही। और वैवाहिक जीवन ठीक ठाक है, लेकिन यदि आपका वैवाहिक जीवन थोड़ी प्रॉब्लम से गुजर रहा है और आप प्रयास कर रहे हैं कि चीज़ें ठीक हो जाए, लेकिन अभी भी आपको रिजल्ट अच्छे नहीं मिल रहे, तो मैं यही कहूँगा कि अपने प्रयास जारी रखिए, बहुत जल्दी सारी चीज़ें स्टेबल हो जाएंगी। सेहत के हिसाब से लोअर बैक में प्रॉब्लम और चेस्ट संबंधित विकार प्रॉब्लम्स बहुत तंग कर सकती हैं। स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा है, भाग्य का संपूर्ण साथ मिलेगा। पार्ट टाइम जॉब जो स्टूडेंट्स ढूंढ रहे थे उनको भी कोई अच्छी पार्ट टाइम जॉब मिल सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से पांचवा स्थान फिर से बहुत स्ट्रांग है, आपके बच्चों को कोई बहुत अच्छी न्यूज़ मिल सकती है। तीन मार्च रात के करीब आठ साढ़े आठ बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके पाइसेस यानी कि मीन में आ जाएंगे, आपके लग्न से नवे घर में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पे रहेंगे। भाग्य स्थान है, यहाँ पे चंद्रमा का आना अच्छा है क्योंकि खुद लग्न के स्वामी है। लग्न एक केंद्र भी है, एक त्रिकोण भी है, तो लग्न के स्वामी का एक त्रिकोण में जाना, भाग्य स्थान में जाना बहुत अच्छा रहता है। तो हफ्ते के अंत का समय आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है। शनिदेव की दृष्टि होगी, ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है क्योंकि वो विष योग बनेगा, तो लंबी दूरी की यात्रा यदि आपको करनी है तो थोड़ा संभल के जाएं। नवामसा के हिसाब से किसी नज़दीकी संबंधी से, किसी नज़दीकी रिश्तेदार से थोड़ा संबंधों में प्रॉब्लम आ सकती है। कुछ कम्युनिकेशन गैप हो सकते हैं, कुछ ऐसी बातें हो सकती हैं जो आप बोलेंगे वो चुभ जाए, जो वो बोलेंगे आपको चुभ जाए, जिसके कारण रिश्ते में थोड़ी सी दरार आ सकती है। दशांशा के हिसाब से रिसर्च से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो हफ्ते का अंत लाभकारी है। लव लाइफ की बात करते हैं, थोड़ा अपने रिलेशनशिप को और स्टेबल करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि अभी भी स्टेबिलिटी की कमी है, तो थोड़ा और स्टेबल करने की कोशिश कीजिए।
वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा दिख रहा है, बहुत अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे, वैवाहिक जीवन का संपूर्ण आनंद उठा पाएंगे। सेहत के हिसाब से चेस्ट संबंधित रोग बने रहेंगे, कफ रोग आपको हो सकते हैं। यदि कफ रोग बहुत समय से चल रहे हैं तो एक बार चिकित्सक का परामर्श ले लें। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, लेकिन एग्रेशन कंट्रोल करना है। जो गवर्नमेंट संबंधित कुछ भी पढ़ाई कर रहे हैं, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेने के लिए या गवर्नमेंट जॉब्स के लिए, उनके लिए समय अच्छा है। सर्वाष्टक में पांचवा स्थान फिर से बहुत स्ट्रांग है। शेयर मार्केट में काम करते हैं तो बहुत पैसा कमा सकते हैं। आपके लिए उपाय यह है कि आपको शिव चालीसा, काली चालीसा और भैरव चालीसा का एक एक बार पाठ करना है सोमवार। अब चलते हैं लियो यानी कि सिंह की तरफ। आपके लिए 28 फरवरी को चंद्रमा मकर में रहेंगे और एक तारीख की शाम चार बजे तक यहीं पे रहेंगे, यानी कि आपके लग्न से छठे घर में। छठे घर में चंद्रमा थोड़े से विचलित रहते हैं, अनकंफर्टेबल होते हैं, लेकिन यहाँ पर खुद चंद्रमा विपरीत राजयोग बना रहे हैं, शनिदेव विपरीत राजयोग बना रहे हैं, तो ये आपके लिए ठीक ही रहेगा। आप का, आप काफ़ी कॉम्पिटिटिव रहेंगे और कॉन्फिडेंस का लेवल भी आपका अच्छा रहेगा, अपने दुश्मनों पर काफ़ी हावी रहेंगे। तो जितना आपके लिए नेगेटिव हो सकता था चंद्रमा का छठे भाव में बैठना, उतना नेगेटिव नहीं होगा। नवामसा के हिसाब से बहुत सीरियस रहेंगे आप और इस कारण से आपके कई लोगों से मतभेद भी हो सकते हैं। शायद आपका औचित्य वो नहीं होगा, आप दिल से नहीं चाहेंगे लोगों के साथ सीरियसली बात करना, लेकिन क्योंकि ग्रहों का ऐसा प्रभाव रहेगा, लोगों को लगेगा कि आप बहुत र्यूडली उनसे बात कर रहे हैं। दशांशा के हिसाब से मैनेजमेंट से जुड़ा, फाइनेंस से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो समय अच्छा रहेगा। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा अपने पार्टनर को और समझने की कोशिश कीजिए, उनकी संवेदनाओं को, उनकी ज़रूरतों को, उनकी इच्छाओं को थोड़ा और समझने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यहाँ पे सब कुछ अच्छा दिख रहा है। थोड़ा हंसी मजाक इंक्लूड करने की कोशिश करेंगे अपने दोनों के बीच में तो और अच्छा रहेगा। सेहत के हिसाब से यदि आपको कोई भी हार्मोनल इशू है, थायराइड संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है, किसी भी ग्लैंड से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, पिट्यूटरी ग्लैंड, थायराइड ग्लैंड, तो थोड़ा अपनी सेहत का ध्यान दीजिएगा। स्टूडेंट्स के लिए मिला जुला सा समय रहेगा। एक तरफ तो आप बहुत बुद्धिमत्ता का अपनी प्रयोग कर पाएंगे, वहीं दूसरी ओर थोड़े कंफ्यूज भी रहेंगे, पढ़ाई की बातों को नहीं दूसरी बातों को लेकर। तो थोड़ा मिश्रित सा समय आपके लिए रहने वाला है हफ्ते की शुरुआत का। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका चौथा घर बहुत स्ट्रांग है, तो घर से जुड़ी कोई ना कोई अच्छी न्यूज़ आपको या आपके परिवार के किसी सदस्य को धन से संबंधित कोई अच्छी न्यूज़ मिल सकती है।
एक मार्च शाम के करीब चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके कुंभ में आ जाएंगे आपके लग्न से सातवें घर में, और तीन मार्च रात के करीबन आठ बजे तक, साढ़े आठ बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से सातवें घर में। सातवें घर में आना चंद्रमा का न्यूट्रल होता है और यहाँ पे क्योंकि आपके लग्न के स्वामी सूर्य देवता के साथ होंगे तो ये अच्छा भी है बुरा भी है। लग्न के स्वामी के साथ होना अच्छा होता है, लेकिन जब भी चंद्रमा सूर्य देवता के साथ होते हैं तो अमावस्या का समय होता है। अमावस्या का योग बन रहा है आपके सातवें घर में, तो आपकी पब्लिक इमेज पे, आपकी सोशल लाइफ पे थोड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। कोई जानबूझ के आपकी पब्लिक इमेज खराब करने की कोशिश कर सकता है। लेकिन एक अच्छी चीज़ है कि गजकेसरी योग बन रहा है यहाँ पे, तो वो बहुत हद तक आपको प्रोटेक्शन देगा। नवांशा कुंडली बता रही है कि छोटी मोटी यात्रा करनी पड़ सकती है जो आपके शेड्यूल में थोड़ा सा विघ्न डालेगी। दशांशा के हिसाब से बिजनेस करते हैं तो ये समय अच्छा रह सकता है, लेकिन कोई बड़ी डील साइन करने से आपको बचना है। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा टाइम स्पेंड कीजिए अपने पार्टनर के साथ, और टाइम स्पेंड करने की ज़रूरत है, एक क्वालिटी टाइम स्पेंड करने की ज़रूरत है आपको अपने पार्टनर के साथ। वैवाहिक जीवन के हिसाब से कम्युनिकेशन प्रॉब्लम हो सकती है इस समय, थोड़ा कम बात करेंगे, ज़रूरत की बातें करेंगे तो अच्छा रहेगा। सेहत के हिसाब से स्किन डिसऑर्डर्स और नसों से संबंधित प्रॉब्लम तंग कर सकती है। स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक समय दिख रहा है, बहुत कंफ्यूज रहेंगे, बहुत चिंताओं से घिरे रहेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से चौथा स्थान बहुत स्ट्रांग है और क्योंकि चौथे स्थान में केतु बैठे हैं तो थोड़ा बहुत एक्सीडेंट का योग बन रहा है। यदि वाहन चलाते हैं तो थोड़ा संभल के चलाएं। तीन मार्च रात के करीबन आठ साढ़े आठ बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके पाइसेस यानी कि मीन में आ जाएंगे आपके लग्न से आठवें घर में और सप्ताह अंत तक यहीं पे रहेंगे। क्योंकि चंद्रमा आपके बारहवें घर के स्वामी हैं और आठवें में बैठ रहे हैं तो विपरीत राजयोग बन रहा है, ये आपके लिए अच्छा ही है। वैसे सबके लिए चंद्रमा आठवें घर में थोड़े से विचलित करने वाले होते हैं, लेकिन कभी-कभी सिंह के लिए आठवें घर में अच्छे रिजल्ट भी दे जाते हैं क्योंकि विपरीत राजयोग बनाते हैं। और चंद्रमा अभी अभी अमावस्या निकले ही होंगे तो थोड़ा पॉजिटिविटी उनमें और होगी, तो आपके लिए इतना कोई प्रॉब्लमेटिक समय नहीं है। शनिदेव की दृष्टि रहेगी और शनिदेव भी विपरीत राजयोग बना रहे हैं, तो ये आपके लिए अच्छा समय ही होगा। कुछ इसमें नेगेटिव ज़्यादा मुझे नहीं दिख रहा। अपनी सेहत का आपको ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि आठवें घर में है चंद्रमा और सूर्य देवता सातवें घर में है और अपने से सातवें में जब भी सूर्य देवता बैठते हैं तो एक तरह से उनकी जो पावर होती है वो बहुत हद तक कम हो जाती है। तो अपनी सेहत का आपको ध्यान देना है। नवामसा के हिसाब से यदि देश से बाहर जाने के बारे में विचार कर रहे हैं तो इस समय थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, आपके जो काम बन रहे थे उसमें थोड़ी सी रुकावट आ सकती है। दशांशा के हिसाब से गवर्नमेंट संबंधित कुछ काम करते हैं या ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो ये समय अच्छा है। लव लाइफ के हिसाब से थोड़ा एडजस्टिंग नेचर के रहिएगा, फ्लेक्सिबल रहिएगा, ज़्यादा रिजिड मत हो जाइएगा कि जैसा मैं चाहता हूँ या चाहती हूँ वैसा ही होना चाहिए। ये चीज़ थोड़ी प्रॉब्लम ला सकता है। वैवाहिक जीवन के हिसाब से समय अच्छा है, अच्छा बैलेंस्ड बैलेंस टाइम आप अपने लाइफ पार्टनर के साथ स्पेंड कर पाएंगे, अच्छा समय है। सेहत के हिसाब से लिवर संबंधित रोग तंग कर सकते हैं और जिनको डायबिटीज़ है थोड़ा खास ध्यान दें। स्टूडेंट्स के लिए चीज़ें थोड़ी बेटर होंगी, बृहस्पति का प्रभाव रहेगा इसलिए चीज़ें थोड़ी बेटर होती हुई दिख रही हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से चौथा स्थान फिर से बहुत स्ट्रांग है। आपकी माता जी को धन से संबंधित कुछ अच्छी न्यूज़ मिल सकती है या घर में किसी को धन से संबंधित अच्छी न्यूज़ मिल सकती है, लेकिन आपकी माता जी की सेहत खराब हो सकती है, उसका आपको ध्यान रखना है। उपाय यह है कि आपको सूर्य चालीसा का तीन बार पाठ करना है सोमवार। चलते हैं वर्गो यानी कि कन्या की तरफ। 28 फरवरी को चंद्रमा कैप्रिकॉर्न में रहेंगे और 1 मार्च की शाम करीबन 4 बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से पांचवें घर में। चंद्रमा का पांचवें घर में आना वैसे अच्छा होता है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे ग्रह होंगे तो थोड़ा अपने विचारों पर कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा। यदि विचार बहुत इधर-उधर भाग रहे हों तो थोड़ा मेडिटेट कर लीजिएगा, थोड़ा ध्यान लगा लीजिएगा और कोई बड़ा निर्णय से तो लेने से तो आपको पूरी तरह से अपने आप को दूर रखना है हफ्ते की शुरुआत में, क्योंकि बहुत सारे ग्रह, चार पांच ग्रह आपके पांचवें घर में होंगे और आपका विचारों का संबंध बहुत होता है चंद्रमा से और पांचवें घर से, और दोनों ही प्रभावित रहेंगे तो कोई बड़ा निर्णय लेने से तो आपको बचना है। लेकिन क्योंकि बहुत अच्छे योग भी बन रहे हैं तो भाग्य का साथ भी आपको अवश्य मिलेगा। नवामसा के हिसाब से ये कंफर्म हो रहा है कि भाग्य का साथ आपको मिलेगा और अपने लाइफ को बहुत अच्छी तरह से मैनेज आप कर पाएंगे, कई चीज़ों को पूरा कर पाएंगे जिनको पिछले कुछ समय से पूरा नहीं कर पा रहे थे।
दशांशा कुंडली बता रही है कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं या रियल एस्टेट से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ के हिसाब से समय अच्छा है। जो लोग रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहते थे उनके लिए भी अच्छा है और जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनके लिए भी समय अच्छा है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यहाँ भी सब कुछ अच्छा दिख रहा है। एक पूर्णता का भाव रहेगा आप दोनों के बीच में। वैवाहिक जीवन का संपूर्ण आनंद उठा पाएंगे। सेहत के हिसाब से चेस्ट रोग, कफ रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, स्पेशली जो नॉन टेक्निकल स्टूडेंट्स हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से तीसरा स्थान बहुत स्ट्रांग है। अचानक से यात्रा पर निकलना पड़ सकता है जो थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। एक मार्च शाम के करीब चार साढ़े चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके छठे स्थान में आ जाएंगे आपके आपके लग्न से छठे स्थान में, यानी कि कुंभ राशि में। और तीन मार्च के रात के आठ साढ़े आठ बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से छठे घर में। छठे घर में चंद्रमा थोड़े विचलित रहते हैं और थोड़ा और प्रॉब्लमेटिक चीज़ ये है कि यहाँ पे अमावस्या योग बन रहा है। लेकिन अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पर सूर्य देवता होंगे जो कि अमावस्या योग बना रहे हैं, लेकिन वो विपरीत राजयोग भी बना रहे हैं। तो ये आपके लिए उतना बुरा नहीं होगा जितना हो सकता था, बल्कि कुछ ना कुछ ये विपरीत राजयोग आपको अच्छा भी देकर जाएगा। कोई काम आपका अटक रहा था वो अचानक से हफ्ते के बीच में पूरा हो सकता है। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि अपने से बड़ों से आपके थोड़े वाद विवाद हो सकते हैं पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में। दशांशा के हिसाब से मार्केटिंग से जुड़ा, फाइनेंस से जुड़ा, एडवर्टीजमेंट से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो ये समय अच्छा रहेगा। लव लाइफ की बात करें तो इमोशनल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी, एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह से समझ पाएंगे। वैवाहिक जीवन की जहां तक बात है, थोड़ा एडजस्टिंग नेचर के रहेंगे तो आपके लिए सब कुछ अच्छा रहेगा। थोड़े से रिजिड हो गए, अड़ियल से हो गए तो प्रॉब्लम हो सकती है। सेहत के हिसाब से कोई इन्फेक्शन आपको तंग कर सकता है, थोड़ा बच के रहिएगा। और स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा है। गवर्नमेंट संबंधित एग्जाम्स दे रहे थे कोई तो भी अच्छा समय है और इंजीनियरिंग से जुड़े स्टूडेंट्स जो हैं उनके लिए भी समय अच्छा है। सर्वाष्टक के हिसाब से तीसरा स्थान स्ट्रांग रहेगा। आपका अपने भाई बहनों से थोड़ा वाद विवाद हो सकता है, मनमुटाव हो सकता है। तीन मार्च रात के करीब आठ साढ़े आठ बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके मीन राशि में आ जाएंगे, पाइसेस में, और सप्ताह अंत तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से सातवें घर में। चंद्रमा का सातवें घर में आना न्यूट्रल होता है, ना ज़्यादा अच्छा ना ज़्यादा बुरा, लेकिन क्योंकि आपके लिए लाभ स्थान के स्वामी हैं तो उनका सातवें घर में आना अच्छा होता है, क्योंकि वहां से वो लग्न पर दृष्टि डालते हैं। ये समय आपके लिए अच्छा होगा, स्पेशली बिजनेस करते हैं तो। शनिदेव की दृष्टि विषयोग बना रही है, तो वैसे तो बिजनेस के लिए अच्छा समय है, लेकिन <clears throat> आपकी बिजनेस की गुडविल को कोई ख़राब करने की कोशिश कर सकता है, इस पे आपको ध्यान देना है। और आपकी पब्लिक इमेज को भी थोड़ा कोई बिगाड़ने की कोशिश कर सकता है। नवामसा कुंडली बता रही है कि आपको अपने पिता जी के पक्ष से कुछ धन लाभ हो सकता है। दशांशा के हिसाब से रिसर्च से जुड़ा, हॉस्पिटैलिटी से जुड़ा, ट्रांसपोर्ट से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो ये समय लाभकारी है। लव लाइफ की बात करें तो अपने पार्टनर को अप्रिशिएट कीजिएगा, उनकी थोड़ी तारीफ़ करेंगे, उनकी छोटी छोटी चीज़ों के लिए उनकी तारीफ़ करेंगे तो ये समय बहुत अच्छा बीतेगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से यदि आपके लाइफ पार्टनर आपकी इज्जत नहीं कर रहे, आपकी रिस्पेक्ट नहीं कर रहे, तो ये समय है आपको एक स्टैंड लेना पड़ेगा और उनको ये बताना पड़ेगा कि भाई आप भी उतने ही इम्पोर्टेंट है वैवाहिक जीवन में, शादीशुदा ज़िंदगी में जितने वो इम्पोर्टेंट है। तो ये चीज़ आपको ज़रूर करनी है हफ्ते के अंत में। सेहत के हिसाब से गले से संबंधित रोग और आंखों से संबंधित रोग तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय रहेगा, भाग्य का साथ मिलेगा। फैशन इंडस्ट्री से जुड़े कुछ पढ़ाई कर रहे हैं या नॉन टेक्निकल पढ़ाई कर रहे हैं तो आपके लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। ज़्यादा मत बोलिएगा किसी से, वो आपके लिए थोड़ा नकारात्मक हो सकता है। सर्वाष्टक के हिसाब से तीसरा स्थान फिर से बहुत स्ट्रांग है। काफ़ी साहसी रहेंगे आप अपने आप हफ्ते के अंत में, और इस साहस का आप भरपूर उपयोग कर सकते हैं। आपके लिए उपाय यह है कि आपको गणेश चालीसा का तीन बार पाठ करना है सोमवार को। अब चलते हैं लिब्रा यानी कि तुला की तरफ। 28 तारीख को चंद्रमा चौथे घर में रहेंगे आपके लग्न से, कैप्रिकॉन में यानी कि मकर में, और एक तारीख की शाम चार साढ़े चार बजे तक यहीं पे रहेंगे। वैसे चौथे घर में आना चंद्रमा का अच्छा होता है, लेकिन इस समय बहुत सारे ग्रह रहेंगे चौथे घर में और कारको भावनाशाय दोष भी लगेगा, तो आपको अपनी मानसिक सेहत का ख्याल रखना है। साथ ही में इस समय आपके माता जी की सेहत बहुत बिगड़ सकती है और घर में भी थोड़ी तनाव की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, तो हर चीज़ को आपको संभाल कर आगे बढ़ना पड़ेगा, तभी अच्छा रहेगा। करियर में भी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ सकती है हफ्ते की शुरुआत में।
नवामसा के हिसाब से कई लोगों से आपके मिसकम्युनिकेशन हो सकते हैं और एकदम रिएक्टिव मत रहिएगा। कोई भी आपको कुछ बोलता है तो पहले उस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिएगा, उसके बाद ही कोई निर्णय लीजिएगा। दशांशा के हिसाब से कम्युनिकेशन से जुड़ा, आईटी इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं <clears throat> तो लाभ होगा। सेहत के हिसाब से यदि आपको कोई हार्मोनल डिसऑर्डर है तो थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है और आंखों से संबंधित प्रॉब्लम भी तंग कर सकती है। लव लाइफ की बात करें तो यहाँ पे सब कुछ अच्छा दिख रहा है, बहुत अच्छा टाइम स्पेंड कर पाएंगे अपने पार्टनर के साथ। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यहाँ भी सब कुछ अच्छा दिख रहा है। आप खुद प्रयास करेंगे कि आप दोनों के बीच में समय बहुत पॉजिटिव व्यतीत हो और हर तरफ से आप दोनों के बीच में पॉजिटिविटी रहे। अच्छा समय दिख रहा है वैवाहिक जीवन के हिसाब से भी। स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा सा नकारात्मक समय है, आ, कुछ नेगेटिव आपके साथ हो सकता है और भाग्य का भी थोड़ा साथ कम मिलेगा आपको। सर्वाष्टक के हिसाब से धन स्थान बहुत स्ट्रांग है तो कहीं ना कहीं से धन अचानक से आ सकता है। एक मार्च शाम करीबन चार साढ़े चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके कुंभ में आ जाएंगे आपके लग्न से पांचवें स्थान में और दो तीन मार्च रात के करीबन आठ साढ़े आठ बजे तक यहीं पर रहेंगे आपके लग्न से पांचवें स्थान में। पांचवें स्थान में चंद्रमा का आना अच्छा होता है क्योंकि खुद कार्यस्थान के स्वामी है, साफ बता रहा है कि कार्यस्थान में रुकी हुई चीज़ें आगे बढ़ेंगी, यानी कि करियर में रुकी हुई चीज़ें आगे बढ़ेंगी। कॉम्पिटिटिव समय रहेगा, काम ज़्यादा रहेगा, लेकिन आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा और आपको अपने कलीग्स का, अपनी मैनेजमेंट का साथ मिलेगा। जो मानसिक विकार, जो प्रॉब्लम्स हफ्ते की शुरुआत में आपको तंग कर रही थी, उन सब चीज़ों से बहुत हद तक राहत मिलेगी क्योंकि यहाँ पे बृहस्पति जी भी हैं तो बहुत अच्छा है वो आपके लिए। लेकिन यहाँ पे अमावस्या योग बन रहा है, ये अच्छा नहीं है। सब कुछ अच्छा जाते हुए भी अचानक से नेगेटिव सोचना शुरू कर देंगे, वो आपके लिए थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। आपके बच्चों के साथ आपके संबंध बिगड़ सकते हैं, उनके साथ वाद विवाद हो सकते हैं, आपके बच्चों की सेहत भी बिगड़ सकती है, थोड़ा सा इस चीज़ पे ध्यान दीजिएगा। नवामसा कुंडली बता रही है कि घर में कुछ ऐसी सिचुएशन चल रही है या इस समय चलेगी जो आपको बहुत परेशान करेगी। दशांशा के हिसाब से मैनेजमेंट से जुड़ा या फिर मार्केटिंग से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ी संवेदना बना के रखिएगा, अपने पार्टनर को समझने की कोशिश कीजिएगा, उनकी ज़रूरतों को, उनकी इच्छाओं को रिस्पेक्ट कीजिएगा तो आपके लिए समय अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन की बात करें तो थोड़ा नेगेटिविटी से पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ने की कोशिश करिए क्योंकि ऐसा दिख रहा है इस समय अपने आप को बहुत नेगेटिव कर लेंगे, तो जितना पॉजिटिव साइड में रहेंगे लाइफ के उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। सेहत के हिसाब से कफ रोग तंग करेंगे और स्लीप डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए ये समय ठीक ठाक है, लेकिन थोड़े कंफ्यूज रहेंगे, वो आपके लिए थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। सर्वाष्टक के हिसाब से धन स्थान फिर से बहुत स्ट्रांग है। आपको भी, आपके घर के किसी सदस्य को भी कोई धन लाभ हो सकता है। तीन मार्च रात के करीबन आठ साढ़े आठ बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके पाइसेस यानी कि मीन में आ जाएंगे आपके लग्न से छठे स्थान में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का छठे स्थान में आना ज़्यादा अच्छा नहीं होता। <clears throat> करियर के प्रोस्पेक्टिव से ये अच्छा हो सकता है क्योंकि कार्यस्थान से नवे में बैठ रहे हैं, लेकिन सेहत के हिसाब से बहुत अच्छा समय नहीं है। शनिदेव की दृष्टि रहेगी चंद्रमा पर, विषयोग बनाएंगे, वो भी अच्छा नहीं है। काफ़ी व्यर्थ की चिंताओं में अपने आप को घेर लेंगे, जिसके कारण अपने लिए ही कुछ अपने आप ही बुरा कर लेंगे। व्यर्थ की चिंताओं से बच के रहिए। नवामसा के हिसाब से किसी घर के बड़े से या किसी मैच्योर इंसान से बात करने की कोशिश कीजिएगा। जो भी मन में द्वंद्व चल रहे हैं उनके साथ डिस्कस करेंगे तो आपको अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल सकता है। दशांशा कुंडली बता रही है कि लॉ से संबंधित, रियल एस्टेट से संबंधित कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करते हैं, यहाँ पे समय अच्छा दिख रहा है, बहुत प्लेजरेबल समय, रोमांटिक समय एक दूसरे के साथ व्यतीत कर पाएंगे। वैवाहिक जीवन की बात करें तो थोड़ा नए प्रोस्पेक्टिव से आपको अपने लाइफ पार्टनर को, अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को देखना पड़ेगा। अपना नज़रिया थोड़ा चेंज कीजिए, बाकी चीज़ें अपने आप ठीक हो जाएंगी। आप काफ़ी एनालाइज कर रहे हैं, बहुत लॉजिकल हो रहे हैं, इतना लॉजिकल होने की ज़रूरत नहीं है। सेहत के हिसाब से जिनको हृदय संबंधित रोग है थोड़ा ध्यान दें और डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स थोड़ा तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए समय ठीक ठाक है, लेकिन एग्रेशन आपके लिए कुछ नेगेटिव लेके आ सकता है। सर्वाष्टक के हिसाब से धन स्थान पूरे हफ्ते बहुत स्ट्रांग बना हुआ है, तो ये हफ्ता हफ्ते के अंत में भी धन से संबंधित कोई पॉजिटिव न्यूज़ आपको मिल सकती है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको गौरी चालीसा और काली चालीसा का एक एक बार पाठ करना है सोमवार। चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक की तरफ। 28 तारीख को चंद्रमा आपके तीसरे भाव में रहेंगे यानी कि कैप्रिकॉर्न में, और एक तारीख की शाम करीबन चार साढ़े चार बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से तीसरे स्थान में। चंद्रमा का तीसरे स्थान में आना अच्छा होता है, लेकिन आपके कई लोगों से वाद विवाद, कम्युनिकेशन प्रॉब्लम, मिसकम्युनिकेशन हो सकती है। थोड़ा धैर्य रखें क्योंकि थोड़ा गुस्सा भी आपका इस समय ज़्यादा रहेगा। काफ़ी कार्यशील रहेंगे, आप अपने एफर्ट्स पूरे डालेंगे, नई नई चीज़ें ट्राई करेंगे, लेकिन ये जो गुस्सा है, ये जो एग्रेशन है, ये आपके लिए थोड़ी हानिकारक हो सकती है।
यहाँ पर चंद्रमा के साथ बहुत सारे ग्रह रहेंगे जो साफ बता रहा है कि कुछ नया करना चाहेंगे आप इस समय अपनी लाइफ में। नवामसा के हिसाब से अपनी फिजिकल हेल्थ पे आपको ध्यान देना चाहिए इस समय। यदि फिजिकल हेल्थ में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो उसको लाइटली मत लीजिएगा, क्योंकि उसका एक लॉन्ग टर्म नेगेटिव इम्पैक्ट आपकी सेहत पर पड़ सकता है। दशांशा के हिसाब से कंप्यूटर से जुड़ा, कम्युनिकेशन से जुड़ा, आईटी से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो यदि रिलेशनशिप में बहुत प्रॉब्लम्स आ रही थी तो उसका अंत हो सकता है, यानी कि चीज़ें पॉजिटिव डायरेक्शन में बढ़ सकती हैं। और वैवाहिक जीवन के लिए समय अच्छा है। जो भी आप मेहनत कर रहे थे अपनी वैवाहिक जीवन में पॉजिटिविटी लाने के लिए, वो मेहनत इस समय रंग लाती हुई आपको दिखेगी। सेहत के हिसाब से चेस्ट रोग, नसों से संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है, भाग्य का संपूर्ण साथ मिलेगा। सर्वाष्टक की बात करें तो आपका लग्न यानी कि प्रथम स्थान बहुत स्ट्रांग है, कॉन्फिडेंस लेवल अच्छा रहेगा, लेकिन उसके साथ एग्रेशन भी रहेगा। एक तारीख <clears throat> की शाम करीबन साढ़े चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके कुंभ में आ जाएंगे आपके लग्न से चौथे घर में, और तीन तारीख की शाम करीबन साढ़े आठ बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से चौथे घर में। चंद्रमा का चौथे घर में आना अच्छा होता है, लेकिन कारको भावनाशय दोष लगता है, वो थोड़ा बुरा होता है। साथ ही में यहाँ पे अमावस्या योग बन रहा है, ये भी थोड़ा नेगेटिव है। आपकी मानसिक सेहत बिगड़ सकती है, नेगेटिव सोच सकते हैं, आपकी माताजी की सेहत को काफ़ी प्रॉब्लम आ सकती है। एक बहुत अच्छी चीज़ है कि यहाँ पे गजकेसरी योग बनेगा तो वो बहुत हद तक आपको पॉजिटिविटी प्रदान करेगा, <clears throat> तो उतना नेगेटिव नहीं होगा जितना हो सकता था। नवामसा के हिसाब से आपका यदि देश से बाहर जाने का प्लान बन रहा था तो चीज़ें पॉजिटिव डायरेक्शन में इस समय बढ़ सकती हैं। <clears throat> दशांशा के हिसाब से मैनेजमेंट संबंधित कुछ काम करते हैं या फिर इंटीरियर से जुड़ा कुछ काम करते हैं, आर्किटेक्चर से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो ये समय अच्छा रहेगा। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा लॉयल रहिएगा, डेडिकेटेड रहिएगा अपने पार्टनर के प्रति, क्योंकि आपके कमिटमेंट लेवल का टेस्ट हो सकता है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यदि कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो उन पे एक्शन लीजिए, क्योंकि यदि इसको लेट किया, इस चीज़ को डिले किया तो आगे चल के और प्रॉब्लम होगी। सेहत के हिसाब से स्लीप डिसऑर्डर्स तंग करेंगे।
स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, स्पेशली जो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अच्छा समय है। सर्वाष्टक के हिसाब से लग्न ही स्ट्रांग रहेगा। कई रुके हुए काम आपके इस समय बन सकते हैं। तीन मार्च रात के करीबन साढ़े आठ बजे के आसपास चंद्रमा राशि परिवर्तन करके पांचवें स्थान में आ जाएंगे, यानी कि पाइसिस में, मीन में, और सप्ताह अंत तक यहीं पे रहेंगे। पांचवें स्थान में चंद्रमा का आना बहुत अच्छा होता है, स्पेशली आपके लिए, क्योंकि आपके भाग्य स्थान के स्वामी है, एक त्रिकोण स्थान है। एक त्रिकोण भाव के स्वामी का दूसरे त्रिकोण में आना उच्च कोटि का राजयोग है। तो हफ्ते का अंतिम समय आपके लिए बहुत अच्छा है। एक चीज़ जो नेगेटिव है वो ये है कि शनिदेव की दृष्टि रहेगी चंद्रमा पर। शनिदेव के आपके लग्न के स्वामी के साथ संबंध अच्छे नहीं है, यानी कि मंगल के साथ, और चंद्रमा पर दृष्टि विषयोग बनाएगी, तो सब कुछ अच्छा होते हुए भी अचानक से नेगेटिव सोचना शुरू कर देंगे, ये आपके लिए नेगेटिव है। नवामसा के हिसाब से भाग्य का साथ कहीं कहीं पे ज़रूर मिलेगा, लेकिन ज़्यादा भाग्य के भरोसे सप्ताह के अंत में मत रहिएगा। दशांशा के हिसाब से बिजनेस करते हैं तो ये समय अच्छा है, लेकिन किसी डॉक्यूमेंट को यदि साइन करना हो तो एक एक शब्द पढ़ के कीजिएगा। लीगल सहायता भी ले सकते हैं यदि कोई बड़ा कॉन्ट्रैक्ट है तो। लव लाइफ की बात करें तो अपने पार्टनर के बारे में थोड़ा और जानने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा, स्पेशली उनके लिए है जिनका रिलेशनशिप अभी अभी स्टार्ट हुआ है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यदि आपके लाइफ पार्टनर आपको टाइम नहीं दे रहे, आपकी रिस्पेक्ट नहीं कर रहे, तो ये बात को लेकर आपको उनसे कन्फ्रंट करना पड़ेगा, उनको उनको बोलना पड़ेगा कि ये चीज़ सही नहीं है और इस चीज़ की तरफ उनका ध्यान आकर्षित करना पड़ेगा। सेहत के हिसाब से लिवर संबंधित रोग, नसों से संबंधित रोग तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है, टेक्निकल स्टूडेंट्स हो, नॉन टेक्निकल स्टूडेंट्स हो, समय अच्छा है। सर्वाष्टक के हिसाब से फिर से लग्न ही स्ट्रांग है, पूरे हफ्ते लग्न स्ट्रांग है, तो ये आपके लिए बहुत अच्छा है। यदि विपरीत परिस्थिति भी कोई आती है उसका भी सामना बहुत अच्छी तरह से कर लेंगे। उपाय यह है हनुमान बाहुक का और हनुमान चालीसा का दो दो बार पाठ करना है सोमवार को। चलते हैं धनु यानी कि सेजिटेरियस की तरफ। 28 फरवरी को चंद्रमा आपके दूसरे स्थान में रहेंगे यानी कि कैप्रिकॉन में, और एक तारीख की शाम करीबन साढ़े चार बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से दूसरे स्थान में। चंद्रमा का दूसरे स्थान में आना धन आगमन का सूचक होता है, क्योंकि आपके आठवें भाव के स्वामी हैं तो अचानक से कहीं से धन आ सकता है, और इस समय धन भाव में बहुत सारे ग्रहों का जमावड़ा रहेगा, तो पैसा तो आएगा लेकिन थोड़ा पैसा अतिरिक्त खर्च भी हो सकता है, तो पैसे के संबंध में मिला जुला समय है। लेकिन धन स्थान में है चंद्रमा, तो कुछ ना कुछ पॉजिटिव पैसे के संबंध में हो सकता है, लेकिन घर की स्थिति थोड़ी अच्छी नहीं दिख रही। घर में किसी की सेहत बिगड़ सकती है, थोड़ा मनमुटाव पारिवारिक रिश्तों में हो सकता है। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि थोड़ा नेगेटिव सोचना यदि आपने शुरू किया तो उसी में लिप्त हो जाएंगे, उसी में अपने आप को घिरा हुआ पाएंगे। तो हफ्ते की शुरुआत में जितना पॉजिटिव रह सकते हैं उतना रहने की कोशिश कीजिएगा, वरना आपके मानसिक सेहत पर बहुत तनाव पड़ेगा। दशांशा के हिसाब से बाहर से संबंधित एमएनसी में काम करते हैं या इंटरनेट से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो लाभकारी समय है। लव लाइफ की बात करूं तो थोड़ी नेगेटिविटी कम करने की कोशिश आपको करनी पड़ेगी। जो भी मिसकम्युनिकेशन हुई है रिसेंटली उसको दूर कर लीजिए, वरना आगे जाके ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन सकती है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यहाँ पे सब कुछ ठीक ही दिख रहा है, नॉर्मल चलेगा। छोटी छोटी चीज़ों में यदि खुशियाँ ढूंढेंगे तो अच्छा रहेगा। सेहत के हिसाब से रक्त संबंधित विकार, गले से संबंधित प्रॉब्लम तंग करेगी। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, पढ़ाई में मन लगेगा और आपका प्रोडक्टिविटी भी अच्छी रहेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से बारहवां स्थान बहुत स्ट्रांग है, आपकी सेहत अचानक से बिगड़ सकती है, सेहत का आपको ध्यान रखना है। एक मार्च शाम के करीबन साढ़े चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके तीसरे स्थान में आ जाएंगे, यानी कि कुंभ में, और तीन मार्च रात के करीबन साढ़े आठ बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से तीसरे घर में। तीसरे घर में आना चंद्रमा का अच्छा होता है, यहाँ पे और भी अच्छा है क्योंकि आपके लग्न के स्वामी यानी कि बृहस्पति बैठे होंगे, तो ये बहुत अच्छा है। जैसा मैं कई बार बता चुका हूँ, लग्न के स्वामी हमेशा प्रोटेक्शन देते हैं। लेकिन ये अमावस्या योग भी होगा क्योंकि सूर्य देवता साथ में होंगे, तो एक्सीडेंट के योग बनेंगे। साथ ही में आपका अपने भाई बहनों से संबंध थोड़े से उनमें प्रॉब्लम आ सकती है, मिसकम्युनिकेशन के कारण या पैसों के संबंध में भी, प्रॉपर्टी के संबंध में भी कुछ प्रॉब्लम आ सकती है। यात्रा करनी हो तो थोड़ा संभल के कीजिएगा। नवामसा कुंडली बता रही है कि इनकम के सोर्सेस को इम्प्रूव करने की आप कोशिश करेंगे, ट्राई करेंगे कि रेगुलर इनकम के साथ कुछ पार्ट टाइम इनकम भी हो जाए, इस चीज़ पर आपका ध्यान जाएगा। दशांशा के हिसाब से कम्युनिकेशन से जुड़ा या फिर बैंकिंग से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ के हिसाब से थोड़ी कंफ्यूजन रहेगी आप दोनों के बीच में, जो थोड़ी प्रॉब्लमेटिक हो सकती है। वैवाहिक जीवन अच्छा है, वैवाहिक जीवन का संपूर्ण आनंद उठा पाएंगे। एक दूसरे के काम में यदि थोड़ा पार्टिसिपेशन बढ़ाएंगे तो और अच्छा रहेगा।
सेहत के हिसाब से गले से संबंधित रोग काफ़ी तंग करेंगे और उदर विकार यानी कि पेट से संबंधित रोग भी बहुत तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, स्पेशली जो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, ये समय अच्छा है। सर्वाष्टक के हिसाब से बारहवां स्थान फिर से बहुत स्ट्रांग है। अपने खर्चों पर थोड़ा नियंत्रण करने की कोशिश कीजिएगा। तीन मार्च रात के करीबन साढ़े आठ बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके चौथे घर में आ जाएंगे और सप्ताह अंत तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का चौथे घर में आना अच्छा होता है, लेकिन जैसा मैं हर बार बताता हूं कि कारको भावनाशाय दोष लगता है, तो आपको अपनी मानसिक सेहत का, अपनी माताजी की सेहत का ख्याल रखना है। स्पेशली अपनी माताजी की सेहत का ख्याल रखिएगा या अपने घर में जितनी भी लेडीज़ हैं उनकी सेहत का ख्याल रखिएगा, क्योंकि ये विष योग भी है। शनि देव की दृष्टि रहेगी तो घर के घर की महिला सदस्यों का थोड़ा आपको ख्याल रखना है, उनकी सेहत का, मानसिक एवं शारीरिक। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि घर में थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, संबंधों में थोड़ी दूरियां आ सकती है। दशांशा के हिसाब से कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं तो लाभकारी समय है। लव लाइफ के हिसाब से थोड़ा साहस दिखाना पड़ेगा, जो बातें नहीं कह पा रहे थे थोड़ा साहस दिखा के वो बात कह देंगे इस समय तो अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन की बात करें तो ओपन हार्ट से यानी कि खुले मन से अपने लाइफ पार्टनर को अप्रोच कीजिए। जो भी मन में बात है, जो भी डिस्कस करना चाहते हैं वो कीजिए, क्योंकि उससे कुछ ना कुछ पॉजिटिव ही आप दोनों के लिए होगा। सेहत के हिसाब से स्किन डिसऑर्डर्स और हड्डियों से संबंधित प्रॉब्लम तंग कर सकती है। स्टूडेंट्स के लिए अत्यंत शुभ समय है, अच्छा समय है। सर्वाष्टक के हिसाब से फिर से बारहवां स्थान बहुत स्ट्रांग है। यदि आपकी नींद पूरी नहीं हो रही है तो और बहुत समय से ये चल रहा है तो किसी चिकित्सक को दिखा लें, क्योंकि ये चीज़ आगे जाके आपको बहुत प्रॉब्लम देगी। आपके लिए उपाय ये है, आपको गणेश चालीसा और बृहस्पति चालीसा का एक एक बार पाठ करना है सोमवार को। चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर की तरफ। 28 फरवरी की सुबह से एक तारीख की शाम करीबन चार बजे तक चंद्रमा आपके लग्न में ही रहेंगे, यानी कि कैप्रिकॉन में। लग्न में आना चंद्रमा का अच्छा होता है क्योंकि आपके लिए सातवें घर के स्वामी है, जो कि एक केंद्र स्थान है। एक केंद्र स्थान के स्वामी का दूसरे केंद्र में जाना अच्छा होता है। <clears throat> लेकिन यहाँ पर बहुत सारे ग्रह रहेंगे, ये थोड़ा आपके लिए नेगेटिव हो सकता है क्योंकि इतने सारे ग्रहों का जमावड़ा लग्न में और वो भी चंद्रमा के साथ, तो नेगेटिव इस सेंस में हो सकता है कि आपके जो विचार हैं उनको नियंत्रित करना आपके लिए थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। और क्योंकि विषयोग भी बन रहा है यहाँ पे, तो थोड़ा नेगेटिव थिंकिंग भी आपकी हो सकती है, सेहत पर भी बुरा प्रभाव पड़ सकता है। तो अपनी सेहत का, मानसिक सेहत का आपको हफ्ते की शुरुआत में ध्यान देना है।
नवामसा कुंडली इस चीज़ को कंफर्म कर रही है कि नेगेटिव थिंकिंग हो सकती है और वो नेगेटिव थिंकिंग फ्रस्ट्रेशन में, इरिटेशन में बदल के एग्रेशन की तरफ जा सकती है। तो आपको नकारात्मक सोच से तो हफ्ते की शुरुआत में बिल्कुल अपने आप को दूर रखना है। दशांशा कुंडली बता रही है बाहर से संबंधित कुछ काम है आपका तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा ट्रस्ट पे काम कीजिए, विश्वास पे काम कीजिए और विश्वास बढ़ाइए अपने रिलेशनशिप में तो अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से कुछ नयापन लाने की कोशिश करेंगे अपने वैवाहिक जीवन में तो अच्छा रहेगा। सेहत के हिसाब से आंखों से संबंधित रोग और स्लीप डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है, भाग्य का साथ मिलेगा, क्लैरिटी रहेगी। भले ही पर्सनल लाइफ में कुछ प्रॉब्लम हो लेकिन स्टडी लाइफ आपकी अच्छी है। सर्वाष्टक के हिसाब से लाभ स्थान बहुत अच्छा है, ये एक बहुत पॉजिटिव चीज़ है आपके लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा बली है सर्वाष्टक में लाभ स्थान, तो कुछ ना कुछ लाभ की प्राप्ति जरूर होगी। एक तारीख की शाम को चंद्रमा करीबन चार बजे राशि परिवर्तन करके दूसरे स्थान में आ जाएंगे लग्न से, और तीन तारीख की रात करीबन साढ़े आठ बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से दूसरे घर में। धन भाव है, यहाँ पे चंद्रमा का आना अच्छा होता है, धन आगमन का सूचक होता है, क्योंकि चंद्रमा सातवें घर के स्वामी है तो बिजनेस करते हैं तो अत्यंत लाभ हो सकता है। एक और अच्छी चीज़ है कि यहाँ पर बृहस्पति के साथ होंगे, लेकिन क्योंकि बृहस्पति एक शुभ ग्रह तो है लेकिन बारहवें घर के स्वामी हैं आपके लिए, तो खर्चे भी थोड़े बढ़ सकते हैं। दूसरा, यहाँ पे अमावस योग बन रहा है, ये थोड़ा नेगेटिव है क्योंकि शुभ स्थान में बन रहा है, तो घर के किसी सदस्य की तबीयत अचानक से बिगड़ सकती है और पैसा तो आएगा लेकिन खर्चा भी साथ के साथ बहुत हो सकता है। नवामसा के हिसाब से थोड़े कंफ्यूज रहेंगे आप इस समय में, और स्पेशली अपनी पर्सनल लाइफ में कुछ ना कुछ आपके इस समय प्रॉब्लम चल रही है जो आपको बहुत कंफ्यूज करेगी, फ्रस्ट्रेट करेगी। दशांशा के हिसाब से बैंकिंग फाइनेंस से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करते हैं, यहाँ पे रिलेशनशिप में जो लोग हैं उनके लिए अच्छा समय है, रोमांटिक समय है, अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहते हैं उसके लिए भी समय पॉजिटिव है। वैवाहिक जीवन में यदि कुछ नकारात्मकता आ रही थी तो वो नकारात्मकता अब पॉजिटिविटी की तरफ जाते हुए दिख रही है, उस हिसाब से समय अच्छा है। सेहत की बात करें तो लोअर बैक में दर्द रहेगा, चेस्ट संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है, भाग्य का साथ मिलेगा, आपकी, आपका रिटेंशन पावर भी बहुत अच्छा रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से फिर से लाभ स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो कहीं ना कहीं से तो पैसा आएगा, लेकिन जैसा मैंने बताया दूसरे स्थान में अमावस्या योग बन रहा है तो पैसा खर्च भी आपका इस समय बहुत होगा।
तीन मार्च रात के करीबन आठ साढ़े आठ बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके पाइसेस यानी कि मीन में आ जाएंगे आपके लग्न से तीसरे घर में और सप्ताह के अंत तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का तीसरे घर में आना अच्छा होता है क्योंकि आपके लिए एक केंद्र के स्वामी हैं और वहां से नवे में गए हैं, यानी कि आप काफ़ी एक्टिव में एक्टिव रहेंगे और कई रुके हुए काम अपने प्रयासों से पूरे करने की कोशिश करेंगे। शनिदेव की दृष्टि रहेगी चंद्रमा पर, जो विषयोग बनाएगी, तो भाई बहनों से संबंध थोड़े बिगड़ सकते हैं। जब आप बात करते हैं किसी से इस समय में तो थोड़ी सौम्यता रखिएगा, तो काफ़ी चीज़ें आपके लिए सही रहेंगी। नवामसा के हिसाब से थोड़ा अपने में खोए रहेंगे इस समय, ज़्यादा सोशल आप नहीं रहेंगे। दशांशा कुंडली यह बता रही है कि टेक्नोलॉजी से जुड़ा, साइंस से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो लाभ होगा। जो लोग रिलेशनशिप में हैं थोड़ा पॉजिटिव रहिएगा। यदि थोड़े हालात बिगड़ते भी हैं तो आपको सकारात्मक रहना है, तो चीज़ें आप बहुत अच्छी तरह से संभाल लेंगे। यदि थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग होती है और आप भी नेगेटिव हो जाते हैं तो चीज़ें बहुत बिगड़ जाएंगी। वैवाहिक जीवन के हिसाब से कोई इंपॉर्टेंट बात यदि करनी है अपने लाइफ पार्टनर से तो हफ्ते के अंत में मत कीजिएगा, कुछ समय बाद कर लीजिएगा। हफ्ते का अंत का समय कोई बहुत महत्वपूर्ण बात करने के लिए उपयुक्त नहीं है। सेहत के हिसाब से गले से संबंधित रोग और नसों से संबंधित रोग तंग करेंगे, कोई इन्फेक्शन भी आपको पकड़ सकता है। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, स्पेशली जो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अच्छा समय है। सर्वाष्टक के हिसाब से फिर से लाभ स्थान बहुत स्ट्रांग है। पूरे हफ्ते लाभ स्थान अत्यंत शुभ है, अत्यंत पावरफुल है। तो इस हफ्ते आपको ऐसा दिख रहा है कि कहीं ना कहीं से तो अचानक से कुछ अच्छा प्राप्त हो सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको शनि चालीसा का, हनुमान चालीसा का एक एक बार पाठ करना है सोमवार को। चलते हैं एक्वेरियस यानी कि कुंभ की तरफ। 28 तारीख को चंद्रमा आपके 12वें स्थान में रहेंगे और 1 तारीख की शाम करीबन चार साढ़े चार बजे तक यहीं पे रहेंगे, यानी कि कैप्रिकॉन में। 12वें स्थान में चंद्रमा विचलित रहते हैं, लेकिन यहाँ पे लग्न के स्वामी होंगे जो विपरीत राजयोग बना रहे हैं और चंद्रमा खुद विपरीत राजयोग बना रहे हैं, बुध विपरीत राजयोग बना रहे हैं, तीन ग्रह विपरीत राजयोग बना रहे हैं। आपके लिए ये अच्छा है। जब भी इतने सारे ग्रह विपरीत राजयोग बनाते हैं गोचर में, तो ये समझ लेना चाहिए कि आपके जो रुके हुए काम हैं उनमें आपको एफर्ट्स लगाने हैं। तो जो भी आपकी लाइफ में काम रुक रहे थे, अटक रहे थे, हफ्ते की शुरुआत में उनमें जी जान लगा दीजिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा चांसेस है कि जो रुक रहे थे काम, अटक रहे थे काम, वो पूरे हो सकते हैं।
चंद्रमा क्योंकि छठे भाव के स्वामी है तो थोड़ी चिंता आपकी बढ़ सकती है। व्यर्थ की चिंताओं से अपने आप को दूर रखिएगा। नवामसा कुंडली बता रही है कि प्रॉपर्टी को लेकर या ज़मीन जायदाद जो इनहेरिटेंट होती है, यानी कि एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी होती है, उसको लेकर कुछ वाद विवाद हो सकता है। और पर्सनल जो रिलेशनशिप है आपकी कुछ लोगों से, वो भी इस चीज़ को लेकर थोड़ी बिगड़ सकती है। दशांशा कुंडली यह बता रही है कि किसी इंडस्ट्री में जॉब करते हैं बड़ी या मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो यदि आप दोनों के बीच में कुछ लड़ाई हुई थी तो बड़प्पन दिखाते हुए आप उनको माफ़ कर दीजिए या चीज़ों को आगे बढ़ाने की कोशिश कीजिए, इनिशिएशन इनिशिएट कीजिए चीज़ों को, अपना अहम कम कीजिए और चीज़ों को भुलाकर आगे बढ़ने की कोशिश कीजिए, क्योंकि यदि यहीं पे अटके रहे तो बातें और नेगेटिव हो सकती हैं। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यहाँ पे समय अच्छा नहीं दिख रहा, कुछ ना कुछ नेगेटिव आप दोनों के बीच में हो सकता है, जिसका एक दूरगामी नेगेटिव प्रभाव आपके वैवाहिक जीवन पर पड़ सकता है। थोड़ा धैर्य दिखाएंगे तो अच्छा रहेगा। सेहत के हिसाब से नसों से संबंधित रोग, स्किन डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, काफ़ी गंभीर रहेंगे और काफ़ी सीरियस रहेंगे अपनी स्टडीज़ को लेकर। सर्वाष्टक के हिसाब से दसवां स्थान बहुत स्ट्रांग है, करियर ओरिएंटेड रहेंगे, कार्य क्षेत्र से संबंधित कुछ अच्छी न्यूज़ आ सकती है। एक मार्च शाम के करीबन चार साढ़े चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके कुंभ में आ जाएंगे, यानी कि आपके लग्न में ही आके बैठ जाएंगे और तीन मार्च रात के करीबन आठ साढ़े आठ बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न में ही। चंद्रमा का लग्न में आना अच्छा होता है, लेकिन अच्छा क्या नहीं है वो यह है कि इस समय अमावस्या योग बन रहा है, क्योंकि सूर्य देवता भी यहीं पे होंगे। लग्न में अमावस्या योग बनना अच्छा नहीं होता, आपकी सेहत बिगड़ सकती है, कुछ नकारात्मक हो सकता है। लेकिन एक बहुत अच्छी चीज़ भी हो रही है कि बृहस्पति यहाँ पे होंगे जो गजकेसरी योग बनाएंगे, तो ये गजकेसरी योग बहुत तरह से आपको प्रोटेक्शन ज़रूर देगा। जितना नकारात्मक ये अमावस्या का योग आपके लिए हो सकता था उतना नकारात्मक नहीं होगा। नवामसा कुंडली बता रही है कि कहीं कहीं पे भाग्य का साथ मिलेगा और काफ़ी स्पिरिचुअल भी आप फील करेंगे। दशांशा के हिसाब से जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए स्पेशली ये समय अच्छा रहेगा। लव लाइफ की बात करें तो आप दोनों के बीच में यदि कोई प्रॉब्लम आ रही है तो किसी ऐसे इंसान को अपनी डिस्कशंस में इंक्लूड कीजिए जिस पे आप दोनों ही भरोसा करते हैं। बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आप दोनों के बीच की मिसकम्युनिकेशन दूर हो जाएगी।
वैवाहिक जीवन की बात करें तो आने वाला समय आपके लिए बेटर रहेगा। यदि अभी कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं तो चीज़ों को जितना सिंपल रख सकते हैं और जितना चीज़ों को समय दे सकते हैं उतना प्रयास कीजिएगा। ज़्यादा फोर्सफुली कुछ ट्राई करने की कोशिश मत कीजिएगा। सेहत के हिसाब से सर से संबंधित रोग काफ़ी तंग करेंगे और डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स भी रहेंगे। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, जो मैनेजमेंट की स्टडीज़ कर रहे हैं उनके लिए स्पेशली अच्छा समय है और इंजीनियरिंग से जुड़ी कुछ पढ़ाई कर रहे हैं तो भी अच्छा समय है। सर्वाष्टक के हिसाब से दसवां स्थान फिर से बहुत स्ट्रांग है। करियर से संबंधित कुछ पॉजिटिव न्यूज़ मिल सकती है। तीन मार्च रात के करीबन आठ साढ़े आठ बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके पाइसेस यानी कि मीन में आ जाएंगे आपके लग्न से दूसरे घर में और सप्ताह अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का दूसरे घर में आना अच्छा होता है, धन आगमन का सूचक होता है। कहीं से पैसा तो आएगा, लेकिन किसी को पैसा दिया हुआ था तो वो थोड़ा सा डिले होगा वापस आने में, उसको लेकर थोड़े चिंतित आप हो सकते हैं। शनिदेव की दृष्टि बारहवें घर से रहेगी, क्योंकि शनिदेव आपके लग्न के स्वामी हैं तो इतना बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन क्योंकि शनिदेव तो शनिदेव हैं, उनकी दृष्टि चंद्रमा पर विषयोग बनाती है, तो थोड़ा सा नकारात्मक आप अचानक से हो जाएंगे। स्पेशली आपकी वाणी में कटुता रहेगी, जिसके कारण भी काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि एग्रेशन थोड़ा ज़्यादा रहेगा हफ्ते के अंत में और लालच के कारण भी थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। दशांशा के हिसाब से करियर में आगे बढ़ने की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, लेकिन अपने सेंसेस खुले रखिएगा। लव लाइफ की बात करें तो यदि रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहते थे तो इस समय ट्राई मत कीजिएगा, क्योंकि चीज़ें थोड़ी डिले हो सकती हैं और जो ऑलरेडी रिलेशनशिप में है उनके लिए ठीक ठाक समय है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो थोड़ा अपने लाइफ पार्टनर के मन की बातों को समझने की कोशिश कीजिए, उनकी संवेदनाओं को समझने की कोशिश कीजिए तो अच्छा रहेगा। सेहत के हिसाब से जिनको डायबिटीज़ है या फिर जिनको हृदय संबंधित कोई भी रोग है, इस समय में आपको बहुत ध्यान रखना है। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, पूरा हफ्ता ही स्टूडेंट्स के लिए ओवरऑल अच्छा दिख रहा है। सर्वाष्टक के हिसाब से फिर से दसवां स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो हफ्ते के अंत में कुछ बहुत पॉजिटिव न्यूज़ आपके कार्यक्षेत्र से आ सकती है। नई जॉब के लिए ट्राई कर रहे थे तो हफ्ते के अंत का समय बहुत अच्छा है। उपाय यह है कि आपको हनुमान बाहुक का और, और बजरंग बाण का एक एक बार पाठ करना है सोमवार को। अब चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन की तरफ। आपके लिए हफ्ते की शुरुआत में यानी कि सोमवार को 28 तारीख को चंद्रमा कैप्रिकॉर्न में रहेंगे, मकर राशि में, लग्न से ग्यारहवें घर में, और एक तारीख की शाम करीबन चार साढ़े चार बजे तक यहीं पर रहेंगे।
ग्यारहवें स्थान में। लाभ स्थान है, यहाँ पे चंद्रमा का आना अच्छा होता है, क्योंकि एक त्रिकोण के स्वामी है चंद्रमा, उनका लाभ स्थान में आना अच्छा ही होता है, कुछ ना कुछ लाभकारी स्थिति आपके लिए बनेगी। और क्योंकि बहुत सारे ग्रह आपके लाभ स्थान में होंगे, लाभ स्थान एकमात्र ऐसा स्थान है, मैं पहले भी बता चुका हूँ कि यहाँ पे सारे ग्रह ऑलमोस्ट अच्छा प्रभाव देते हैं। पाप ग्रह हो, दूषित ग्रह हो, दूषित योग हो, ग्यारहवें स्थान में अच्छा ही कुछ देके जाते हैं। और यहाँ पे हफ्ते की शुरुआत में आपके पांच ग्रह होंगे और चंद्रमा भी होंगे, तो हर चीज़ को एक्टिवेट कर देंगे। तो हफ्ते की शुरुआत में कुछ बहुत पॉजिटिव आपके लिए हो सकता है। नवामसा कुंडली बता रही है कि भाग्य का संपूर्ण साथ मिलने वाला है हफ्ते की शुरुआत में। यह हफ्ता आपके लिए शुरुआत एटलीस्ट बहुत अच्छी दिख रही है। दशांशा के हिसाब से कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं, रियल एस्टेट से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो कोई चीज़ है जो डिले हो रही है जिसके कारण आप और आपके पार्टनर दोनों ही फ्रस्ट्रेटेड रहेंगे और थोड़ी प्रॉब्लम उसके कारण हो सकती है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो चीज़ों को बेटर करने के लिए बहुत अच्छा समय है, यानी कि आप दोनों के बीच में कुछ प्रॉब्लम्स चल रही थी तो थोड़ा सा भी प्रयास इस समय में करेंगे तो चीज़ें सुलझ जाएंगी। सेहत के हिसाब से कफ रोग तंग करेंगे, चेस्ट संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, स्पेशली जो नॉन टेक्निकल सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय है। सर्वाष्टक के हिसाब से भाग्य स्थान यानी कि नवा घर बहुत स्ट्रांग है, यानी कि हफ्ते की शुरुआत में ही भाग्य का साथ मिलेगा। नवामसा कुंडली भी यही बता रही है और सर्वाष्टक भी यही बता रहा है। एक तारीख शाम के करीब चार साढ़े चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके बारहवें घर में आ जाएंगे और तीन मार्च रात के करीबन आठ साढ़े आठ बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से बारहवें घर में। बारहवें घर में विचलित रहते हैं चंद्रमा। यहाँ पर एक और नेगेटिव चीज़ हो जाएगी कि अमावस्या योग बन रहा है क्योंकि सूर्य और चंद्रमा साथ में होंगे, लेकिन यही सूर्य देवता विपरीत राजयोग भी बना रहे हैं, तो जितना नकारात्मक हो सकता था उतना नहीं होगा। कई आपके रुके हुए काम भी अचानक से बन सकते हैं। यहाँ पर लग्न के स्वामी बृहस्पति भी होंगे, ये भी बहुत हद तक ठीक है। शायद सेहत पर इसका कुछ नकारात्मक प्रभाव पड़े, लेकिन बाकी चीज़ों पर कुछ ना कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। नवामसा कुंडली बता रही है कि कानूनी संबंधित कोई आपका कार्य अटक रहा था, उस वो सही दिशा में जा सकता है, पॉजिटिव डायरेक्शन में बढ़ सकता है। दशांशा के हिसाब से बाहर से संबंधित कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात कर लेते हैं। यदि रिलेशनशिप में कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो किसी से हेल्प मांगिए जो इन चीज़ों में थोड़ा एक्सपीरियंस रखता है या फिर आप जिनको समझते हैं कि वो मैच्योर हैं, उनकी बातों का असर पड़ता है, ऐसे इंसान को अपने बीच में लाइए और डिस्कशन कीजिए, उससे आपके बीच में जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग है बहुत हद तक दूर हो जाएगी। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यहाँ भी सेम ही दिख रहा है। यदि आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम्स चल रही हैं तो घर के बड़ों को या किसी ऐसे इंसान को डिस्कशन में इंक्लूड कीजिए जिस पे आप दोनों ही भरोसा करते हैं। सेहत के हिसाब से आंखों से संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए समय ठीक है, लेकिन कोई काम आपका अचानक से अटक सकता है जो आपको थोड़ा फ्रस्ट्रेट कर देगा। वैसे भाग्य का साथ आपको मिलेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो भाग्य का साथ तो आपको मिलेगा ही, थोड़ा स्पिरिचुअल भी आप फील करेंगे। धर्म के प्रति रुचि बढ़ेगी। तीन मार्च रात के करीबन आठ साढ़े आठ बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके लग्न में ही आ जाएंगे और सप्ताह अंत तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का लग्न में आना अच्छा होता है क्योंकि एक त्रिकोण भाव के स्वामी है, तो आपके लिए अच्छा प्रभाव रहेगा। अभी अभी अमावस्या से निकल के आएंगे तो पॉजिटिविटी और रहेगी, तो आपके लिए <clears throat> हफ्ते का अंतिम समय अच्छा दिख रहा है। नवामसा के हिसाब से काफ़ी अथॉरिटेटिव रहेंगे आप और कॉन्फिडेंस का लेवल आपका अच्छा रहेगा। दशांशा कुंडली बता रही है कि कार्य क्षेत्र में, बिजनेस में भाग्य का संपूर्ण साथ मिलेगा। लव लाइफ के हिसाब से नया रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहते हैं तो अच्छा समय है, और जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, यदि कोई बात करनी है अपने पार्टनर से तो उनका मूड, समय, परिस्थितियां सब देखकर ही बात स्टार्ट कीजिएगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से समय ठीक ठाक है। इसको कैसे और बेटर कर सकते हैं वो आपके प्रयासों पर डिपेंड करेगा। सेहत के हिसाब से इन्फेक्शन कोई आपको कैच कर सकता है, स्पेशली खाने से संबंधित, तो थोड़ा अपना खान पीन का ध्यान दीजिएगा। स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा मिला जुला समय है, काफ़ी इमोशनल रहेंगे, ओवर इमोशनल रहेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से फिर से आपका भाग्य स्थान बहुत स्ट्रांग है। ये पूरा हफ्ता भाग्य स्थान अत्यंत बलशाली है। जब ऐसा होता है तो कभी-कभी भाग्य में ही परिवर्तन आ जाता है, क्योंकि इतने लंबे समय तक एक स्थान बलशाली है। तो ये जो हफ्ता दिख रहा है आपके लिए, ये अच्छा दिख रहा है। उपाय ये करना है आपको, आपको बृहस्पति चालीसा का या गुरु चालीसा का एक बार पाठ करना है और हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है सोमवार को। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।